हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11 forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं OVI vs LNS Dream11 stats plus info, यानी Oval Invincibles versus London Spirits के बीच में जो आज the hundred का मैच नंबर 28 खेला जाएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं, जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं, नीचे आपको एक लाल बटन मिलेगा सब्सक्राइब का, उसे ज़रूर प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। तो साथ का बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लेना है। टेलीग्राम पे जुड़ने का सबसे आसान तरीका रहेगा, आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन देख सकते हो या फिर टॉप का कमेंट देख सकते हो। टॉप का कमेंट देखने से जो सबसे ऊपर का कमेंट आपको देखने को मिलेगा वहीं पे हमारे टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से आप जुड़ सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप चैनल का अबाउट सेक्शन देख सकते हो। अबाउट सेक्शन क्यों? क्योंकि भैया यहाँ पे मैंने टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक और इवन हमारी वेबसाइट रखी हुई है। आप जहाँ पे भी क्लिक करोगे आप वहाँ पहुँच जाओगे। इनफैक्ट मैं आपको कहूँगा हर जगह हमें फॉलो कर लें और टेलीग्राम पे तो ज़रूर जुड़ जाएं क्योंकि सारी फाइनल इन्फॉर्मेशन वहीं पे आती है। अभी आप वीडियो सेक्शन पे हैं, इसके लिए आपको बस लास्ट सेक्शन अबाउट सेक्शन पे जाना है और आपको ये सब लिंक्स देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों वेन्यू की बात करें तो केनिंगटन ओवल लंदन में मैच खेले जाने वाला है, यानी लॉर्ड्स के शहर में, यानी जहां लॉर्ड्स आपको पता है स्टेडियम है, जहां अभी इंडिया इंग्लैंड टेस्ट मैच खेल रहा है, उसी शहर में केनिंगटन ओवल में मैच होने वाला है। तो काफ़ी लोगों के मन में सवाल होगा, डैन लॉरेंस जो कि उस मैच में खेल नहीं रहे, क्या इस मैच में मौका मिल सकता है, या क्या साकिब महमूद इस मैच में खेलने वाले हैं? मैं अभी तक देख रहा था मैक्सिमम गुरु ने साकिब महमूद को अपनी टीम में रखा, मैक्सिमम क्या हर एक गुरु ने अभी तक रखा हुआ है, क्योंकि भैया अभी तो साकिब महमूद इंग्लैंड की टीम के लिए सिलेक्ट हुए थे, दूसरे टेस्ट में खेले नहीं लेकिन वहाँ गए थे, तो क्या आज खेलेंगे? ये सब बातें भी हमें करनी है और मैं आपको पूरी कहानी बताऊंगा भैया क्या चल रहा है और कितने चांसेस है खेलने के। अब हम बात करते हैं इस ग्राउंड की पिच के बारे में। न्यूट्रल वेन्यू है, रन देखने को मिल जाते हैं अच्छे खासे, 140 टू 150 कहूँगा। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि यहाँ आउटफील्ड बहुत तेज़ है। पिच तो अच्छी है, डिसेंट है, न्यूट्रल है, लेकिन जो आउटफील्ड है ना इस ग्राउंड की हमेशा से अच्छी रही है। इंग्लिश टी ट्वेंटीज़ भी आप यहाँ पे देखोगे जो खेले जाते हैं तो बहुत हाई स्कोरिंग रहते हैं। आपको ध्यान होगा सर्रे के यहाँ पे होम ग्राउंड है, बहुत ज़्यादा रन करती है सर्रे की टीम। अब देखो यहाँ पे oval invincibles ने यहाँ मैचेस खेले, तीनों के तीनों मैचेस ओवल इनविंसिबल ने जो जीते हैं अपने ही ग्राउंड पे जीते हैं, यानी कि टोटल इस टूर्नामेंट में अभी तक तीन मैच वो जीते हैं, तीन अपने घर पे खेले हैं और वही तीनों जीते हैं। समझ रहे हो, ओवल यहाँ पे फेवरेट रहेगी जीतने को, हालांकि सामने की टीम भी थोड़ी कमज़ोर है, बट the hundred में भी आपको पता है हर एक टीम में कोई भी जीत सकता है। एक्चुअली क्रिकेट का खेल है, अगर मॉर्गन जैसा प्लेयर चल जाए तो ओवल के सारे प्लेयर आपको पता है ढेर हो सकते हैं, एक दो प्लेयर भी ऐसा मैच आपको जितवा सकते हैं। अब आप नोटिस करोगे पहले मैच में 145 बना लेकिन चेस नहीं हुआ। यहाँ पे आप देखोगे 121 बना, चेस हो गया, यहाँ 125 चेस नहीं हुआ। एक्चुअली 65 बॉल का मैच था बारिश की वजह से। विकेट्स आप देखोगे टोटली 38 गई हैं, जिसमें 20 फास्ट को, 16 स्पिनर्स को। लेकिन एक चीज़ नोटिस करना, यहाँ मिली 6 को स्पिन विकेट, यहाँ 2 को, और यहाँ देखो स्पिन हैवी रहा। बारिश के बाद यहाँ पे ग्राउंड पे स्पिन हैवी रहा था।
ठीक है, तो ध्यान रखना स्पिन काम आ सकती है इस मैच में। oval invincibles की बात करूं तो मुझे ये लाइनअप देखने को मिल रही है, यानी कि मैंने अपनी लाइनअप में आपको बता दूंगा साकिब महमूद भी नहीं रखा है, एन लॉरेंस को भी नहीं रखा है फिलहाल के लिए। एक्चुअली क्या हुआ है मैं आपको ये सिलेक्शन करते हुए बताऊंगा। फिलहाल मेरे हिसाब से ये लाइनअप होगी। जेसन रॉय और Will Jacks आपको ओपनिंग करते दिखेंगे, फिर सुनील नारायण, सैम बिलिंग्स और Colin Ingram. Sam Colin Ingram actually promote भी हो सकते हैं अगर टीम को ज़रूरत लगे ऊपर, क्योंकि एक्चुअली अगर जल्दी विकेट्स जाती हैं एक दो तो कॉलिन इंग्राम ही ऊपर आ जाते हैं बिलिंग्स के। Billings is their designated finisher जो कि काफ़ी अच्छे फिनिशिंग करते हैं। एलेक्स ब्लेक भी हैं टीम में अब, लॉरी इवेंस भी हैं। ऑफकोर्स लॉरी इवेंस एक ऐसे प्लेयर हैं जो इंग्लिश टी ट्वेंटी में लास्ट ईयर के टॉप स्कोरर्स में रहे थे। अगेन मेरे को लगता है कि बहुत अच्छे प्लेयर हैं, बट टीम कर रही है उनको वेस्ट। फाइव डाउन पे अगर आप लॉरी इवेंस भेज रहे हो अपना एक इतना अच्छा बैट्समैन जो वन डाउन पे आके आपकी गेम बना सकता है just to promote Sunil Narine, तो मुझे लगता है वही एक कारण है कि आप सारे नहीं जीते, because Larry Laurie Evans is very good player. Tom Curran मुझे ये भी बहुत अच्छे लगते हैं, good finisher Curran brothers, even Ben Curran, Sam Curran, Tom Curran, all are good. Tabraiz Shamsi chinaman, Reece Topley left arm fast और नेथन साउटर जो कि बहुत अच्छे लेग स्पिनर है। अगर स्पिन को हम देख रहे हैं, विकेट्स जा रही हैं, नेथन साउटर आज खेलते हैं तो उनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। साउटर ने जो एक मैच खेला था उसमें दो विकेट पहले भी ली थी। अब दोस्तों इनके रन्स देखोगे तो जेसन रॉय इनकी टीम के सबसे अच्छे प्लेयर रहे हैं और रहने भी चाहिए। पांच मैच में एक सौ चौहत्तर रन है, highest of 56 not out, average of 58। Sam Billings पांच मैच में 122, 39.5 का एवरेज, हाईएस्ट ऑफ 49। कॉलिन इंग्राम पांच मैच में 118, जिसमें से एक मैच की इनकी नॉक 81 not out बहुत अच्छी थी, ठीक है ना। टॉम क्यूरैन पांच मैच में 71, एवरेज 71, यानी एक ही बार आउट हुए हैं टूर्नामेंट में, तीन ही बार इनको बल्लेबाजी मिली, बट ये रन्स कर लेते हैं जब इनको बल्लेबाजी मिलती है। Will Jacks incredible scorer, but this season उनका नहीं गया है the hundred का। इंग्लिश टी ट्वेंटी में अच्छी फॉर्म में थे, पांच मैच में तिरसठ रन है बारह पॉइंट छः की एवरेज से। लॉरी इवेंस बहुत नीचे आ रहे हैं, एवरेज अच्छा है छब्बीस, highest twenty eight not out. Sunil Narine छह मैच में फोर्टी फोर रन, एवरेज ग्यारह, हाईएस्ट ट्वेंटी टू। एक अभी तक एक ही मैच खेले हैं, वैसे अच्छी फॉर्म में थे, I think Kent के लिए खेलते हैं, वहां पे अच्छा कर रहे थे, एक मैच में नौ रन थे। दोस्तों अगर हम बॉलिंग की बात करें, टॉम क्यूरैन पांच मैच में सात विकेटें इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं, सुनील नारायण छह विकेटें इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। Saqib Mahmood is most likely gonna miss this match. Tabraiz Shamsi चार मैच में चार विकेट, नेथन साउटर एक मैच में दो विकेट, रीस टॉपले पांच मैच में दो, जॉर्डन क्लार्क ने एक ही मैच एक ही ओवर डाला है, आ, कोई विकेट नहीं लिया। Will Jacks पांच मैच में दो over zero wicket. London Spirit की बात करते हैं दोस्तों, अब लंदन की स्पिरिट अच्छी नहीं है because फिलहाल इनकी टीम हार गई है और टूर्नामेंट से ही बाहर हो गए हैं, तो I don't think कि इनके पास बहुत मोटिवेशन होगा। हालांकि इनके एक और इंपॉर्टेंट प्लेयर मोहम्मद नबी जो लास्ट मैच में हमारे कप्तान थे, हमने अच्छा भी किया था, I think उन्होंने दो विकेटें ली थी और वो इस मैच में नहीं खेलने वाले। तो आपको Adam Rossington, Louis Rees opening करते दिखेंगे, लुइस रॉश है एक्चुअली इनका नाम, जॉश इंग्लिस दिखेंगे वन डाउन पे, जो क्रैक्टन जो कि बहुत अच्छे यंगस्टर हैं मिडिल सेक्स के वो आपको दिखेंगे, Eoin Morgan left hand batsman, David Wiese मोहम्मद नबी की रिप्लेसमेंट है, अच्छी खासी मीडियम पेस करते हैं, बल्लेबाजी करते हैं और ये आपको इस साल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में खेलते दिखेंगे। पहले साउथ अफ्रीका से आपने खेलते देखे, आज हाई चांस है नामीबिया से आपको डेविड वीज़ा खेलते दिख सकते हैं। Ravi Bopara right hand batsman, right arm medium pace, Roelof van der Merwe right hand batsman, left arm orthodox. ये डेविड वीज़ा वाली जो मैंने बात बताई आपको क्या पता थी? तो वीडियो देखना, नॉलेज से आपको बहुत कुछ गेन होगा। आप अपने दोस्तों से शेयर करोगे जब आपको पता लगेगा कि आपको ऑलरेडी अपर हैंड है सबके ऊपर क्रिकेट नॉलेज में। Blake Cullen right arm fast, Brad Wheal right arm fast, Mason Crane leg spinner, बहुत अच्छे लेग स्पिनर हैं। ब्रैड व्हील आपने देखे होंगे स्कॉटलैंड के लिए खेलते हुए, अच्छे विकेट टेकर हैं। लास्ट मैच में इनकी बॉलिंग बहुत अच्छी थी, चार विकेट्स, यॉर्कर्स ऑफ स्टंप पे बहुत अच्छी डाली थी, ऑफ स्टंप डंडा उड़ाया था दो बार, ध्यान रखना। अगर आप रन्स में देखोगे जॉश इंग्लिस फाइव मैच में 99 रन, देखो इनकी तरफ से रन्स अच्छे नहीं आए हैं, हालांकि इंग्लिस इनके एक इंपॉर्टेंट ओवरसीज प्लेयर हैं। रोजिंगटन ने चार मैच में 96 किए। Morgan has not been his best of form, बिल्कुल अच्छे नहीं रहे हैं, चाहे इंग्लैंड की टीम से हो। हम सबको पता है कितने बड़े खिलाड़ी हैं, अपने दिन पे अकेले ही 85 कर सकते हैं, बट इस बार टूर्नामेंट इनका नहीं रहा है। Ravi Bopara 56, Roelof van der Merwe 55, Mohammad Nabi 33, Joe Denly 31, ये भी अच्छे प्लेयर हैं लेकिन जो डेनली चले नहीं है इस बार। लुइस रॉश दो मैच में 24 रन, जो क्रैकनल एक मैच में 15 रन। बॉलिंग में Mohammad Nabi is not gonna play my friend, तो मोहम्मद नबी को नहीं लेना है। बेन क्यूलन ऑब्वियसली चार मैच में छः विकेट अच्छे बन जाते हैं। ब्रैड व्हील एक मैच में चार विकेट, मेसन क्रेन चार मैच में चार, Roelof van der Merwe three, but Roelof van der Merwe का नोटिस करना टूर्नामेंट में आउट नहीं हो रहे, पाँच मैच में फिफ्टी फाइव किए हैं विदाउट गेटिंग आउट, तो not out जा रहे हैं। क्रिस वुड दो विकेटें, मोहम्मद आमिर तीन विकेटें, बट मुझे लगता है अपनी फॉर्म से बाहर हैं। जो डेनली चार मैच में जीरो विकेट है, एक ही ओवर, बोपारा एक ही ओवर, लुइस रॉश दो मैच में एक ओवर। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मैं आपको काफ़ी अच्छे से गाइड कर पाया शॉर्ट टाइम में। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको तीन खिलाड़ी मिल रहे हैं, तीनों बहुत अच्छे हैं। Adam Rossington wicket keeping plus बल्लेबाजी देंगे, Sam Billings wicket keeping plus बल्लेबाजी, जॉश इंग्लिस ओनली रन्स। मैं अगर बल्लेबाजी से रेट करूँ नंबर वन मुझे इनमें सैम बिलिंग्स लगते हैं, जॉश इंग्लिस नंबर टू, लेकिन विकेट कीपिंग के हिसाब से यहाँ पे सैम बिलिंग्स आपको विकेट कीपिंग करते दिखेंगे और साथ में एडम रोजिंगटन, तो जॉश इंग्लिस का वो फैक्टर एक कम रह जाता है। आप चाहें तो इन तीन में किसी भी दो को ले सकते हो, स्मॉल लीग के लिए तीन को ना ले, मैं दो ही सजेस्ट करूंगा, या फिर आप क्या कर सकते हो एक को भी ले सकते हो अगर आपको एक्स्ट्रा ऑलराउंडर या बॉलर लेना है। फॉर द टाइमिंग मैं अपनी टीम में यहाँ पे Adam Rossington opener plus wicket keeper को लेके चल रहा हूँ। बल्लेबाजी में दोस्तों जो मेरी पहली चॉइस रहेगी वो रहेगी जेसन रॉय, अपने होम ग्राउंड पे खेल रहे हैं, सरे के लिए खेलते हैं, इसी ग्राउंड पे इनके बहुत अच्छा रिकॉर्ड है और जेसन रॉय को यहाँ पर लेना बेहद ज़रूरी है मेरे हिसाब से। प्लस सिलेक्शन इतना है कि इग्नोर करना बहुत बड़ा रिस्क है। अब हमें दो बैट्समैन और पिक करने हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे आप देखोगे सिलेक्शन वाइज इंग्राम और मॉर्गन है जो कि नाम भी बड़े हैं। रवि बोपारा काफ़ी नीचे आ रहे हैं, लॉरी इवेंस को फाइव डाउन पे भेजा जा रहा है जबकि प्लेयर बहुत अच्छे हैं, जो क्रैकनल एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं, टू डाउन पे आएंगे। मिडल सेक्स के यंग प्लेयर हैं, एक्चुअली तो विकेट कीपिंग भी करते हैं बट यहाँ पे वो काम नहीं करवाया जा रहा है इनसे, बहुत अच्छे स्ट्रॉन्ग हिटर हैं, ठीक है। तो क्रैकनल को लेना एक बहुत अच्छा क्रैक बन सकता है आपके ओपोनेंट के लिए, क्योंकि आप जीत सकते हो इनको लेकर। But for the timing Ingram और मॉर्गन एक सेफ चॉइस को हम लेके चलते हैं जो बेस्ट चॉइसेस बन जाते हैं।
इयोन मॉर्गन आएंगे थ्री डाउन, अगेन बता रहा हूँ, क्रैकनल आएंगे टू डाउन, तो थोड़ा यहाँ पे रिस्क ले सकते हो कि और कोई मेरे हिसाब से खेलेगा नहीं। जैक क्रॉली का आपको बताना था और डैन लॉरेंस का आपको बताना था। तो दरअसल क्या है, लंदन स्पिरिट की टीम ने यहाँ से रिक्वेस्ट भेजी थी कि इंग्लैंड ईसीबी की टीम, ईसीबी की मैनेजमेंट को कि इनको रिलीज़ कर दिया जाए the hundred के मैच के लिए, क्योंकि ये टेस्ट मैच तो खेल नहीं रहे हैं, सेकंड टेस्ट मैच जो इंग्लैंड वर्सेज इंडिया का चल रहा है। दरअसल ये रिक्वेस्ट भेजी गई क्योंकि सेम शहर में लंदन लॉर्ड्स में ही मैच हो रहा है टेस्ट मैच। अब क्या इनको भेजा गया या क्या नहीं, कुछ फॉर्मली न्यूज़ नहीं आई है, बट जितना मुझे लग रहा है कोई आंसर ही नहीं किया गया है और इनको रिटेन ही किया गया है टेस्ट स्क्वाड में। थर्ड टेस्ट बहुत देर बाद I think चौबीस पच्चीस को है, दस दिन पड़े हैं अभी, बट फिर भी इनको मेरे हिसाब से रिलीज़ नहीं किया गया। लेकिन बाई चांस अगर ये खेलते दिख जाते हैं तो ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे और हमें चेंजेस करने होंगे। डेनले थोड़ी बॉलिंग भी करते हैं, बट वही बात है, अभी खेलने के चांसेस कम है, लास्ट मैच में भी नहीं खेल रहे। मोहम्मद नबी ये मैच में नहीं खेलेंगे दोस्तों, ये आपको पहले बता दूं, ये घर लौटने वाले हैं और नहीं खेलेंगे। सुनील नारायण को मैंने लिया, ये मेरी पहली चॉइस रहेंगे, सबसे प्रीमियम ऑलराउंडर बन जाते हैं अगर मोहम्मद नबी नहीं है। वैसे तो इनको बॉलर के तौर पे मैं ज़्यादा देखता हूँ, बट ये अगर टॉप ऑर्डर में आ जाए हमेशा की तरह कुछ ना कुछ करके शॉट्स लगाते हैं, विकेट दे देते हैं, बट कहीं ना कहीं फ़ायदा देकर ही जाते हैं कुछ ना कुछ पॉइंट से। फिर मैंने यहाँ पे रूलोफ वैन डर मर्व और Will Jacks को लिया। रूलोफ वैन डर मर्व रन तो 55 ही किए हैं, बट ये बॉलिंग करते हैं रेगुलरली, इसलिए मैंने इनको लिया। प्लस विकेट आसानी से नहीं दे रहे इस सीज़न, आउट ही नहीं हुए हैं। बस प्रॉब्लम ये है इनको बॉलिंग ज़्यादा खेलने को मिलती नहीं है, तो आप इनको भी ड्रॉप कर सकते हो, ड्रॉप करना चाहो तो। Will Jacks bowling वैसे तो इनको भी बहुत कम मिल रही है, एक दो ही ओवर किए हैं, बट मे भी इस मैच में एक दो ओवर भी मिल जाएं, बट ये आपको ओपनिंग पे ज़रूर दिख रहे हैं। और Will Jacks का जो बेस्ट स्लॉट है वो ओपनिंग ही है, रन्स करते हैं और 35 टू 40 रन्स कर जाते हैं हमारे लिए, तो एक अच्छा काम कर देंगे। लुइस रॉश को भी लेना अच्छा हो सकता है, हमने कई बार देखा है डर्बीशायर के लिए इनको अच्छी इनिंग्स खेलते हुए रन्स भी करते हैं, अपनी बॉलिंग भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, बट यहाँ पे अभी के लिए मैंने Will Jacks को इनके ऊपर प्रेफर किया है। बॉलिंग में विदाउट थिंकिंग यहाँ पे आपको टॉम क्यूरन को पिक करना है, because ये बल्ले से भी रन्स देते हैं। तबरेज़ शम्सी को पिक करना है, world number one T twenty bowler आज की डेट में। और यहाँ पे ब्लेक क्लूलन को पिक करना है, जो कि है तो बाईस वर्षीय ही, बट बहुत अच्छी बाउंसर्स डाल रहे हैं। अगर आपने देखा होगा ब्रेथवेट को भी इन्होंने तंग किया था, हालांकि ब्रेथवेट ने बाद में इनको सिक्स लगाया, बट पहले ब्लैक क्यूलन ने काफ़ी डॉट्स डाले थे उनको, तो अच्छा कंट्रोल किया था। ऐसे स्टेज पे जब ब्रेथवेट आपके पीछे जा रहे हैं आपको रन्स करने के लिए, उस टाइम पे भी इन्होंने बाईस वर्षीय खिलाड़ी ने अच्छा एक मेंटल लेवल दिखाया था एक बड़े प्लेयर को भी बीट करने का, तो इनको भी मैं प्रेफर कर रहा हूँ। अब दोस्तों Saqib Mahmood same reason test match के स्क्वाड में गए थे सेकंड टेस्ट से पहले, तो I don't think खेलेंगे, बट ब्रैड व्हील यहाँ पे खेलने चाहिए, स्कॉटिश प्लेयर हैं, लास्ट मैच में आते ही चार विकेट लिए, ये एक सौ अड़तीस पॉइंट एक ही मैच के हैं, इनको मैंने पिक किया है। रीस टॉपले भी अच्छे प्लेयर हैं, फास्ट बॉलर हैं, और मेसन क्रेन लेग स्पिनर है, ये भी अच्छे प्लेयर हैं, आप ट्राई कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे ज़्यादा सजेस्ट को उसको करूँगा, रीस टॉपले को करूँगा, ठीक है।
अब दोस्तों यहाँ पे आप सोचोगे कि हमने और किसी प्लेयर को लेना है तो किसको लें, तो बस एक विकेट कीपर सेक्शन है जहाँ पे आप चेंज करके और प्लेयर ले सकते हो। सैम बिलिंग्स को भी लेना है तो एडम रोजिंगटन की जगह लेना कोई ख़राब चॉइस नहीं है। मैं भी थोड़ा कंसिडर कर रहा हूँ कि यार किसी एक प्लेयर को ड्रॉप करके आप ड्रॉप पता किसको कर सकते हो, कौन से प्लेयर्स हैं जिनको आप ड्रॉप कर सकते हो। यहाँ पे आप रैंडम और Will Jacks को ड्रॉप करके सैम बिलिंग्स या फिर इवन की साथ में उनके जॉश इंग्लिस हैं उनको पिक कर सकते हो। मेरे जो सी वी सी चॉइसेस है दोस्तों, मैंने अपना यहाँ पे कैप्टनसी दिया है सुनील नारायण को, वाइस कैप्टनसी यहाँ पे दिया है जेसन रॉय को। आप चेंज करके किसी और को भी दे सकते हो, देना चाहो तो। मैंने ये कॉम्बिनेशन फिलहाल अपना चूज़ किया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों मैं आपको काफ़ी कुछ बता पाया, काफ़ी कुछ आपकी मदद कर पाया और इसके आधार पर आप अपनी टीम्स क्रिएट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कुछ अच्छा ही करेंगे।